Hello students of class 5th, today we are going to study maths. In this we will start new chapter, chapter number 3, rounding numbers. Rounding numbers, page number 20. Rounding numbers, यानि आपको कोई एक number दे देगा, और आपको बोलेगा कि वो आपको मितलब उस number को rounding number तक करना है, या tens में करिए, या hundreds में करिए, या thousands में करिए, ठीक है? यानि nearest tens, nearest hundreds, nearest thousand, बट उसको भी करने का एक way होता है, means rounding of जैसे हम example दें कि आगर हमने 300 का सामान लिया हो, या 50 का हमने सामान दिया है, तो हम shopkeeper से बोलेंगे कि ठीक है, इसको 300 में दे दीजे, ठीक है? मतब ना आपका ना मेरा, 300 आप इसका लगा लीजे, तो इसी तरह से हम मतब कुछ कोई भी सामान लेते हैं, आप कुछ चीज़े लेते हैं, तो हम उसको थोड़ा सा कम ज्यादा करते हैं, वही एक मान लीजे कि वही आपका rounding numbers भी हो जाता है, कि हम उसी चीज़े के करीब में रहते हैं, ठीक है? यहां पर एक्जामपल दिया हुआ है, बच्छम पर आपको समझा दे कि यह होगा कैसे, यहां पर आपका दिया हुआ है 434, ठीक है? यह आपका दिया हुआ है 434, इसको आपको round out करना है nearest tense हो है, nearest tense, यहां पर देखे, nearest tense दिखाऊ हुआ, nearest tense, ठीक है? इसको आप nearest tense में क्या करेंगे? यहां पर आप तक tense, यानि once और tense, 34, nearest tense में आपके यह तीजिस रहेंगे, इसमें भी आप last की digit रहेंगे, यह क्या है? यह 4 है, और 4 क्या है? यह 5 से कम है, ठीक है, 4 क्या है? 5 से कम है, अगर 5 रहता है यहां पर, तो हम उसके उपर जाते हैं, लेकिन यह 4 है, तो हम 4 numbers पीछे चलेते हैंगे, यानि इसका अगर हम nearest tense करेंगे, तो यह हो जाएगा आपका 430, क्योंकि यह 5 से कम है, अगर 5 रहता, या 5 के उपर रहता, तो हम आगी जाते हैं, तब यह 440 हो जाता, लेकिन यह 434 है, हमें nearest tense करना है, तो यह 430 हो जाता, लेकिन अगर इससे हमें एक्जांपल दिना है, 545 है, ठीक है, 545 है, इसको भी आपको nearest tense करना है, तो last दीचे दिखें क्या है, 5 है, अब यह 5 होगा, या 5 के उपर होगा, ठीक है, लिसन तो भी नंबर 5 है, या 5 के उपर का नंबर है, लाइक 6, 7, 8, 9, तो हम उसको आगे 540 नहीं होगा, ये 545, 550 हो जाएगा, इस तरह से nearest tense में होगा, ठीक है, नाउ nearest hundred में कैसे करेंगे, nearest hundred, nearest hundred में हम कैसे करेंगे, 100 में हम कैसे digits देखेंगे, जिससे आपका नंबर है, 283, 283, ठीक है, इसमें हम, जब nearest tense में था, तब हम once digit देख रहेंगे, last वाली, अब हम इसमें nearest hundred है, तो हम two, यानि tense place के digit देखेंगे कौन सी है, eight है, ठीक है, जो five से बड़ी है, ठीक है, तो ये अब इसकी nearest hundred में, यानि tense की digit है, इसमें हमने, nearest tense में हमने, once place पर रहेंगा था, तो hundreds में हम tense place पर देखेंगे, tense place पर कौन सी digit है, eight, तो eight क्या है, five से बड़ा है, यानि उपर ठीक है, तो ये nearest hundred में जायेगा, तीन सो के करीव में, यानि three hundred हो गई है, ओके, इसी तरह से अगर हम four digits नमबर में भी देखें, जैसे आपका इक नमबर हो गया, six, four, three, two, six, four, three, two, 10th digit, इसमें tense digit क्या है, three है, three है ना, जो कि five से कम है, five से कम है, ये three है, हमने क्या आदा है, ये चीज को हमेशा ध्यान रखेंगे, ये अगर five हो या five से उपर हो, तब हम आगे जाते हैं, और अगर five है, तर five नहीं है, four है, two है, one है, तो हम पीछे जाएगे, तो ये five से कम है, 10th digit three है, और ये five से लेफ है, तो हम कहा जाएगे, पीछे, तो ये क्या हो जाएगा, four hundred, six thousand, four hundred, ओके, इस तरह से ये आपका nearest hundred हो गया, now thousands, nearest thousand कैसे करेंगे, nearest thousand, nearest thousand, अब इसमें हम hundreds place per digit देखेंगे, nearest thousand, पहले हम अपको, one, two, five, nine, चेक, one, two, five, nine, अब nearest thousand में हम hundreds place per कौन सी digit है, वो देखेंगे, hundred place per कौन सी digit है, two, अब ये क्या है, ये भी five से कम है, तो अब हम इसको क्या करेंगे, पीछे ले जाएगे, अभी हमें nearest thousand में लेके जाना है, तो 259 हम पीछे जाएगे, तो ये हमारा answer हो जाएगा, one thousand, चेक है, तो ये five से कम है, in the same way, अगर हम आपको next example बता है, four, eight, three, two, four, eight, three, two, इसमें hundred के place per कौन सी digit है, eight, eight है, eight क्या है, five से बड़ी है, अब हम इसमें जाएगे इस पर, तो ये four, eight, eight, three, two है, अभी हो जाएगा आपका five thousand, this is your example, okay, I am telling you कि how you have to change, अगर nearest ten आएगा, तब आपको one square की digit देखनी है, अगर nearest hundred आ रहा है, तो आपको ten square की digit देखनी है, और अगर nearest thousand आएगा, तब आपको hundred square की digit देखनी है, इस तरह से आप जब देखनेंगे, तो आपको आपकी answer मिल जाएगे, okay, now, we will do exercise A, round of the following numbers to the nearest tenes, आपको अब इसमें nearest tenes में करना है, चलिए, उप में ही यहाँ भी करेंगे, round of the following numbers to the nearest tenes, A है आपका fifty chain, fifty chain हमने क्या गाता, nearest tenes के हम कौन सीटी जब देखनेंगे, यह, तो यह क्या है, three है, five से, छोटा है, तो nearest tenes में क्या हो जाएगा, पीछे हम लेंगे तो zero, यानि fifty, ten seventy eight, यह eight है, यानि five से बड़ा, तो यह क्या हो जाएगा, eight, उब जाएगा, one hundred forty three, इसमें भी हम इनी पीचिट देखेंगे, तो यह three क्या है, five से छोटा है, तो यह nearest tenes है ना, इसलिए हम इसको one forty देखेंगे, then five thousand one hundred sixty two, यह भी हम लास नीचिट देखेंगे, once place की, यह कितना है, यह two है, यह भी five six कोटा है, यानि five से कम है, तो यह आपकर क्या हो जाएगा, five thousand one hundred sixty, then eight thousand seven hundred sixty nine, यह nine है, यानि five से बड़ा, तो यह क्या हो जाएगा, eight thousand seven hundred seventy, okay, now nearest hundreds, hundreds में हमने क्या आपका था, अम कौसी digits देखेंगे, tenes place, add tenes place, tenes place को देखेंगे, eight पर क्या है, six hundred seventy, six hundred seventy, six hundred seventy, one क्या है, five से छोटा है, तो हम तीछे सले जाएगे, six hundred, then two thousand one hundred eighty three, अगेन यहाँ पर देखें, यह क्या है, eight, tenes place पर देखना है, tenes place क्या है, eight है, और eight क्या है, five से बड़ा है, तो हम उपर चले जाएगे, तो one hundred eighty three है, अब गो two hundred हो जाएगे, two thousand two hundred, okay, now one thousand ninety seven, क्यों से देखें, tenes place क्या है, nine है, और nine क्या है, five से बड़ा है, तो one thousand ninety seven का क्या हो जाएगे, sorry, ten thousand, ninety seven का क्या होगा, ten thousand hundred, ten, तो रिखेंगे लिए, और zero ninety seven, यह ninety seven का उपर जाएगे, hundred, तो hundred हो जाएगे, ten thousand hundred, ओके, now three two one eight five one, इसमें यह five है, तो five है, यह five से उपर जाएगे, हम उपर ही जाएगे, तो यह कितना हो जाएगा, twenty one thousand nine hundred, twenty one nine hundred, three one eight six three, यह आपका, six, यह भी five से बड़ा है, तो इस्ता आंसर भी क्या होगा, three one और nine hundred, thirty one, क्योंकि hundred में जाना है, तो eight hundred sixty three के, जब हम उपर जाएगे, eight hundred sixty three बड़, nine hundred में ही लेंगे, तो thirty one thousand nine hundred, okay, in this way आपका nearest hundred हो गया, then coming through, round of the following numbers, to the nearest thousands, nearest thousands में हम कैसे करेंगे, जिसमें हमने यह क्या कहा था, hundred की place value देखेंगे, यहां देखेंगे, क्या है, forty one thousand nine hundred thirty two, इसमें hundred place value क्या है, nine, nine क्या है, price से बड़ा है, हम उपर जाएगे, forty two thousand हो जाएगा है, forty two or triple zero, forty two thousand, ठीक है, now come here, twenty one thousand nine, इसमें भी nine zero zero, यह तो zero ही, obviously, so twenty one thousand हो जाएगा है, यह गिवस nine भी जगापर हम zero क्या हो जाएगे, twenty one thousand, then seventy eight thousand two hundred fifty three, इसमें भी यह two है, जो five से कम है, तो हम कहाँ जाएगे, seventy eight thousand बढ़ जाएगे, seventy eight और triple zero, two hundred one कम हो जाएगा, ठीक है, now four thousand one hundred ninety seven, इसमें भी यह one है, तो हम यह छोटा है, five से, यह आपका हो जाएगा, four thousand, one hundred ninety seven, minus हो जाएगा, four thousand, four triple zero, और यह, eight six seven, three one, eight six seven, इसमें seven, आपका, five से बढ़ा है, तो हम जिसको जाएगे, उपर, तो यह उपर जाएगे, तो यह आपका हमार हो जाएगा, इसमें, seven thousand, triple zero, ठीक है, in this way, we have completed, nearest 10s, nearest 100s, nearest 1000s, tomorrow, I will explain you, how to change nearest laps, nearest 10 laps, and nearest curves, okay, till then, do this work in your book also, and learn how to, how, means how we have done this, and try to understand, it is very easy, but only you have to focus on it, on it, okay,